आप देख रहे हैं दखल NEWS.
नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल NEWS. अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक बार फिर जान से मारने की धमकी मिली है। इस बारे में एक धमकी भरा ईमेल दिल्ली पुलिस कमिश्नर को मिला है। बताया जा रहा है ये मेल आसाम से भेजा गया है। दिल्ली पुलिस में उस समय हड़कंप मच गया जब उसे एक मेल मिला जिसमें प्रधानमंत्री मोदी को जान से मारने की धमकी दी गई है। एक लाइन के ईमेल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को न केवल जान से मार देने की बात लिखी है, बल्कि इसका समय तय करते हुए 2019 के किसी महीने का ईमेल में जिक्र भी किया गया है। यह धमकी भरा ईमेल देश के पूर्वोत्तर राज्य असम के किसी जिले से भेजा गया है। सूत्रों के मुताबिक पीएम बनने से पहले ही, यानी गुजरात का मुख्यमंत्री रहने के दौरान से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आतंकियों के निशाने पर हैं। मेल मिलने के बाद ही पुलिस इसकी तफ्तीश में जुट गई है। छत्तीसगढ़ में चुनावी बिगुल बज चुका है। छत्तीसगढ़ में चुनाव की शुरुआत दंतेवाड़ा की मां दंतेश्वरी शक्तिपीठ की पूजा अर्चना से होती आई है। इसका एक कारण राजनीतिक भी माना जाता है। बस्तर की 12 विधानसभा सीटें राज्य में सरकार बनाने बिगाड़ने में मुख्य भूमिका निभाती हैं। राज्य बनने के बाद हर चुनाव में हर राजनीतिक दल बस्तर की आराध्य देवी मां दंतेश्वरी की पूजा करने के बाद ही चुनाव की शुरुआत करता है। विगत 10 तारीख को कांग्रेस के कद्दावर नेता टीएस सिंहदेव ने दंतेवाड़ा में मां दंतेश्वरी के दर्शन कर चुनावी कैंपेनिंग की शुरुआत की थी। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस का मुख्यमंत्री चेहरा समझे जाने वाले टीएस सिंहदेव ने यहां राज्य में कांग्रेस की सरकार बनने का दावा किया। सिंहदेव ने भाजपा पर वादा खिलाफी और भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप भी लगाए। वहीं दूसरी ओर आज भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह के साथ दंतेवाड़ा में दंतेश्वरी माता के दर्शन कर चुनावी कैंपेनिंग की शुरुआत कर दी। अमित शाह जगदलपुर में बूथ लेवल कार्यकर्ताओं के एक कार्यक्रम में शामिल होने पहुंचे थे। अमित शाह ने सीडी कांड को कोसते हुए राज्य में भाजपा सरकार की विभिन्न उपलब्धियों को गिनवाया। बात करते हैं हम अपने विशेष संवाददाता संजीव पचौरी से। संजीव, आ, चुनावी बुगुल बज चुका है और मां दंतेश्वरी के दर्शन करने अब राजनेता उनके दर पर जा रहे हैं। क्या है पूरा मामला?
दरअसल बस्तर में 12 विधानसभा सीटें हैं जो कि अक्सर राज्य में चुनाव की समय सरकार बनने के लिए बहुत अहम होती हैं और कहीं ना कहीं बस्तर की 12 विधानसभा सीटों ने सरकार गिराई है या सरकार बनाई है।
जी।
और ये जब से राज्य बना है तब से देखा गया है कि जब भी चुनाव होते हैं दंतेवाड़ा के दर्शन करने के बाद ही सभी राजनीतिक दल अपने अपने चुनाव का कैंपेनिंग चालू करते हैं।
जी बिल्कुल।
दस तारीख को टी एस सिंहदेव आए थे, मुख्यमंत्री का चेहरा है कांग्रेस के वो, और इधर आज आज अमित शाह ने मुख्यमंत्री के साथ में मां दंतेश्वरी के दर्शन किए हैं और यहाँ से चुनाव कैंपेनिंग की शुरुआत की है।
जी।
यहाँ पर वो बूथ लेवल के कार्यकर्ताओं को संबोधित करने आए थे।
बिल्कुल।
और सबसे बड़ी चीज ये है कि इस बार चूंकि पिछली बार भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़ा झटका लगा था बस्तर में, आठ विधानसभा सीटें जा, जा चुकी थी यहाँ से, जबकि पहले ग्यारह हुआ करती थी।
बिल्कुल।
अब कांग्रेस का और भारतीय जनता पार्टी का पूरा जो दारोमदार है वो बस्तर पे है। वो चाहते हैं कि बस्तर से अधिक से अधिक सीटें निकाली जाएं ताकि सरकार बनने में कोई दिक्कत ना आए।
बिल्कुल। संजीव, अब आमना सामना टीएस सिंहदेव और रमन सिंह का है।
बिल्कुल, यहाँ पर अमित शाह ने आज क्लियर कर दिया है, स्पष्ट कर दिया है कि भारतीय जनता पार्टी जीतने के बाद में मुख्यमंत्री के तौर पर रमन सिंह ही होंगे, वही लीड करेंगे भाजपा को। वहीं दूसरी ओर हालांकि घोषित नहीं किया गया है, लेकिन ये माना जा रहा है सीडी कांड के बाद भूपेश बघेल का जो कद घटा है, कद को हटाए घटा दिया गया है, उसके बाद से टी एस सिंहदेव के अलावा और कोई चेहरा नहीं है जो सीएम बन सके। और आज सबसे बड़ी घटनाक्रम जो हुई है वो रायपुर में हुई है, बिलासपुर में हुई है सॉरी। वहां पर कांग्रेस पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष हैं मिस्टर उइके ने कांग्रेस छोड़ दी है, भाजपा ज्वाइन कर ली है और उन्होंने आरोप लगाया है कि राहुल गांधी जी ने सीडी कांड के इतने दिनों के बावजूद भी भूपेश बघेल पर कार्रवाई क्यों नहीं की।
जी। जी जी, शुक्रिया संजीव।
मैं जहां जा रहा हूं लोग कह रहे हैं किसी कहीं छः महीना, कहीं नौ महीना, कहीं तीन महीना, कहीं चार महीना का पेंशन नहीं आया है। तो जो सरकार पंद्रह साल में ये भी व्यवस्था नहीं बना पाई है तो वो इस लायक नहीं है कि आगे काम करे। ये देश भर में कहीं भी ऐसी घटना हो, ये दुर्भाग्यपूर्ण है, ये नहीं होनी चाहिए। और ऐसा माहौल बनाने में, गैर जिम्मेदारा माहौल बनाने में जो भी संलिप्त हों, चाहे वो कांग्रेस के हों चाहे दूसरे दल के हों, उनको इससे परहेज करना चाहिए, उस, इससे उनको बचना चाहिए।
इटारसी रोड एनएच 69 स्थित अंग्रेजी शराब दुकान पर भाजपा नेता और खेल प्रकोष्ठ के जिला संयोजक संजीव मिश्रा पर शराब ठेकेदार सुनील गुप्ता के साथ मारपीट और एक लाख रुपए की अड़ीबाजी का आरोप लगा है। मारपीट में बीजेपी नेता संजीव मिश्रा की आंख में चोट आई है। मारपीट के बाद दोनों पक्षों ने देहात थाने में पहुंचकर एक दूसरे के खिलाफ लिखित आवेदन दिया। देहात पुलिस ने दोनों पक्षों पर मारपीट का मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
शराब ठेकेदार सुनील गुप्ता ने बताया कि भाजपा नेता संजीव मिश्रा अप्रैल महीने से दुकान खोलने के बाद लगातार अड़ीबाजी कर रहा था। उसने एक बार फिर कार्यक्रम के नाम पर एक लाख रुपए भी मांगे थे। संजीव मिश्रा शराब दुकान पर अपने दो अन्य साथियों के साथ आया और मेरे साथ गाली गलौज करने लगा। इस बीच मेरे कर्मचारियों ने मना किया तो संजीव मिश्रा के साथ आए दो युवकों ने उनके साथ मारपीट कर दी। इस बीच हमारी ओर से बचाव में मारपीट की गई। वहीं बीजेपी नेता संजीव मिश्रा ने अड़ीबाजी की बात से साफ इनकार किया है। उनका कहना है कि शराब दुकान अवैध रूप से लगाई गई है। मेरे द्वारा पूर्व में भी शहर में अवैध रूप से शराब बेचने की शिकायत भी की गई है। आज शराब की दुकान पर जब दोस्तों के साथ आया, उस दौरान ठेकेदार ने पहचान लिया और आठ से दस लोगों के साथ मिलकर मेरे साथ मारपीट कर दी। यह मेरे खिलाफ राजनीतिक साजिश है, जिसे मैं संगठन के सामने अपनी बात रखूंगा। मध्य प्रदेश की छतरपुर पुलिस ने वाहन चेकिंग के दौरान लगातार दूसरे दिन कार से 14 लाख जब्त किए हैं। यह कार उत्तर प्रदेश की सीमा के पास बॉर्डर चेकिंग के दौरान पकड़ी गई। पुलिस ने वाहन क्रमांक D L one C S three two zero two से 14 लाख रुपए जब्त कर कार में सवार परवेज खान, इंदिरा नगर, लखनऊ, उत्तर प्रदेश को हिरासत में ले लिया है। पुलिस चेकिंग में स्वयं इलाके के डीएसपी के सी पाली तैनात थे। उन्होंने बरामद रकम की सूचना इनकम टैक्स अधिकारी को भेज दी है। गढ़ी मलहरा थाना पुलिस ने कल्लू कबाड़ी से बॉर्डर चेकिंग के दौरान मारुति कार MP 16 सीवी अठारह चौहत्तर से आठ लाख नब्बे हजार चार सौ रुपए पकड़े। कार महोबा की ओर जा रही थी। पैसे नौगांव के कबाड़ व्यापारी के बताए जा रहे हैं। पुलिस पूछताछ कर जांच में जुटी है। एक सड़क हादसे में मां बेटे की मौत के बाद जागा प्रशासन। नवरात्रि में सलकनपुर पैदल यात्रियों की सुरक्षा को लेकर रेत परिवहन करने वाले वाहनों पर रोक लगा दी गई है। कलेक्टर प्रियंका दास ने शुक्रवार दोपहर 12 बजे से दशहरा की रात 12 बजे तक यह रोक लगाई है। इनमें ट्रैक्टर, ट्रॉली, डंपर एवं एलपी रेत का परिवहन करने वाले वाहन शामिल हैं। आष्टा के गंज स्थित चौराहे पर सभा को संबोधित करते हुए सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कांग्रेस पर सीधा निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कभी कमलनाथ ने प्याज बेची है। इस अवसर पर सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी पर कटाक्ष करते हुए उन्हें दिल्ली वाला भैया कहकर संबोधित किया। सीएम ने कहा कि चित्रकूट को मेड इन चित्रकूट तो नहीं बना सके, लेकिन कम से कम अपनी अमेठी को मेड इन अमेठी जरूर बना लें। यही नहीं, सीएम ने राहुल गांधी की खिल्ली उड़ाते हुए कहा कि उन्हें यही नहीं पता कि आलू और प्याज ऊपर पैदा होता है या जमीन के अंदर। जिले के तीन विधानसभा क्षेत्र आष्टा, इछावर और सीहोर पहुंची सीएम की आशीर्वाद जन यात्रा। महतवाड़ा से शुरू हुई यात्रा का सीहोर में समापन हुआ।
अमलाहा से यह यात्रा नापलखेड़ी होती हुई रात आठ बजे सीहोर पहुँची। इसके बाद बड़ा बाजार में सभा हुई। प्रभारी मंत्री रामपाल सिंह और सीएम की धर्मपत्नी साधना सिंह भी यात्रा में शामिल थी। चुनाव के मद्देनजर शिवराज की जनाशीर्वाद यात्रा लगातार जारी है। अब एक नजर इस वीडियो पर। भांजियों ने जब प्रदेश के मामा यानी शिवराज से नौकरियों को लेकर सवाल किया तो मामा मैदान छोड़कर भागते नजर आए।
भारतीय जनता पार्टी।
कृषि विभाग की नौकरी क्यों नहीं निकली है?
अभी निकल गई।
अच्छा अब थोड़ी ना सुनोगे आप।
जिंदाबाद।
चुनाव आयोग द्वारा आचार संहिता लगते ही विभिन्न थानों में लाइसेंसी हथियारों को जमा किया जा रहा है। संत हिरदाराम नगर में लगभग 116 लाइसेंसी हथियार हैं, जिसमें से अब तक थाने में 103 लोगों द्वारा हथियार जमा करवाए जा चुके हैं। इधर खजूरी थाना में पिचानवे प्रतिशत लोगों ने और परवलिया थाना में 90 प्रतिशत लोगों द्वारा हथियार जमा करवाए गए हैं। अनुविभागीय अधिकारी पीपी गौतम ने बताया कि अभी भी लोग हथियार जमा करने पहुंच रहे हैं।
क्षेत्र में बैरागढ़ में नब्बे परसेंट जमा हो चुके हैं, दस परसेंट जो कि कहीं बाहर गए होंगे या कहीं बैंक वगैरह अन्य थाने में जमा होंगे वो रह गए हैं, वो भी शीघ्र जमा करा लिए जाएँगे। खजूरी और परवलिया में 99 परसेंट शस्त्र जमा हो चुके हैं। देखिए, त्यौहार अपनी जगह पर है, उनका अलग महत्व है और आचार संहिता उसका अलग महत्व है। आचार संहिता और माननीय सुप्रीम कोर्ट के न्यायालय के जो आदेश हैं उनका हम लोग भी पालन कर रहे हैं और हमें खुशी है कि हमारे बैरागढ़ की जनता भी इस बात का पालन कर रही है।
ओरिएंटल ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स में टेकेक में कल्चरल इवेंट 2018 होने जा रहा है, जो 25 से 27 अक्टूबर तक चलेगा। ओरिएंटल ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स ला रहा है टेकेक में कल्चरल इवेंट 2018। इस इवेंट में कॉलेज के छात्र छात्राओं द्वारा विभिन्न रंगारंग प्रस्तुति दी जाएँगी। Cultural event, event for school students, show stoppers, technical events के साथ ही अट्रैक्टिव प्राइज भी दिए जाएँगे, जो 25 से 27 अक्टूबर तक ये कार्यक्रम ओरिएंटल ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट के प्रांगण में किया जाएगा। मीडिया पार्टनर दखल न्यूज, दखल आपके हक में।
हमारे कॉलेज में 25, 26 और 27 अक्टूबर को टेकैक्मे टू के एटीन होने वाला है, जिसमें कई प्रकार के इवेंट्स होने वाले हैं, टेक्निकल, कल्चरल और जो बहुत ज़्यादा उत्साहित इवेंट, उत्साह प्रोत्साहन वाले इवेंट्स हैं वो है fashion show and DJ night, जो स्टूडेंट्स के मनोरंजन के लिए रखे गए हैं, उनकी अपब्रिंगिंग के लिए रखे गए हैं और उनके डेवलपमेंट के लिए रखे गए हैं।
Oriental Institute of Science and Technology लेकर आ रहा है टेक एक में, जो कि हर साल होता है, इस साल भी होने वाला है, लेकिन एक बड़े लेवल पे। इसके मेन इवेंट्स रहेंगे शो जो कि शो शो स्टॉपर इवेंट्स रहेंगे, वो हैं tech zone, fashion show और एरो मॉडलिंग शो। ज़रूर पधारिएगा ओरिएंटल कैंपस में।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज, दखल आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल NEWS.